और देश में लोकसभा और विधानसभा चुनाव करवाने की मोदी सरकार ने तैयारियां तेज कर दी हैं। सूत्रों के मुताबिक मोदी सरकार के इसी कार्यकाल में वन नेशन वन इलेक्शन को लागू किया जाएगा। मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल के 100 दिन पूरे हो गए हैं।
बीजेपी ने लोकसभा चुनाव के अपने संकल्प पत्र में भी इसका ऐलान किया था, इसलिए मोदी सरकार जल्द ही ये बिल संसद में ला सकती है। सूत्रों के मुताबिक NDA में शामिल सभी पार्टियां इस बिल का समर्थन कर सकती हैं। 15 अगस्त को लालकिले से अपने भाषण में पीएम मोदी ने इसकी वकालत भी की थी।
और वन नेशन वन इलेक्शन पर विचार के लिए बनाई गई पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता वाली कमेटी ने 14 मार्च को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। और इस पैनल का गठन पिछले साल 2 सितंबर को हो किया गया था और 18,000 पन्नों की ये रिपोर्ट आठ सदस्यों की कमेटी ने एक सौ इक्यानवे की दिन की रिसर्च के बाद तैयार की है, जिसके बाद सरकार बिल लाने की तैयारी में जुट गई है।
और अब आपको बताते हैं कि वन नेशन वन इलेक्शन के लिए पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद कमेटी ने जो सिफारिशें की हैं उनमें क्या है। सूत्रों के मुताबिक कमेटी ने सुझाव दिया है कि सभी राज्य विधानसभाओं का कार्यकाल अगले लोकसभा चुनाव यानी कि दो हज़ार उनतीस तक बढ़ाया जाए।
और अगर विधानसभा में किसी को बहुमत ना मिलने की स्थिति आई तो साल पांच साल के कार्यकाल के लिए नए सिरे से चुनाव कराए जा सकते हैं। पहले फेज में लोकसभा विधानसभा चुनाव एक साथ कराए जा सकते हैं, जबकि दूसरे फेज में 100 दिनों के अंदर लोकल बॉडी के इलेक्शन कराए जा सकते हैं।
चुनाव आयोग लोकसभा विधानसभा स्थानीय निकाय चुनावों के लिए राज्य चुनाव अधिकारियों से सलाह मशवरा करके सिंगल वोटर लिस्ट और वोटर आई कार्ड तैयार भी करेगा।